Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो का टॉपिक है हमारा Shannon Fano coding. इससे पहले हमने Huffman coding देखा था, जो कि सेम इसी की तरह है, ठीक है, उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसमें Shannon Fano coding में हमें कोडिंग इफिशियंसी निकालना है, जो कि हमने पहले Huffman coding से ही से भी निकाला था। तो सेम फॉर्मूला यहाँ भी यूज होगा, बस थोड़ा सा चेंज है। तो वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें प्रोबेबिलिटी दी हुई है P X one, P X two, P X three, P X four and P X five, और हमें निकालना क्या है इस मैसेज का, कोडिंग इफिशियंसी निकालना है, जो कि हम पहले Huffman coding में निकाले थे। ठीक है, तो सबसे पहले गिवन डाटा लिख लेंगे जो P X one, P X two दिया हुआ है उसको। ठीक है, फिर इस तरह कुछ टेबल फॉर्म करेंगे। टेबल में क्या करेंगे, पहला लिखेंगे एक्स, एक्स आई, ठीक है, दूसरा लिखेंगे पी एक्स आई, फिर step one two three and cone code and number of bits. ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो गिवन प्रोबेबिलिटीज है उसको पहले डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ कर लिया है। यहाँ हमारे क्वेश्चन में आ, पहले से ही उसी ऑर्डर में है, तो यहाँ पे हमने सेम टू सेम लिख लिया है। अगर क्वेश्चन में आगे पीछे हो, मान लीजिए यहाँ पे 0.19 यहाँ पे हो या 0.4 यहाँ पे हो, तो उसको आपको क्या करना है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में इस तरह अरेंज कर लेना है। ठीक है, अब स्टेप वन में हमें क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। ठीक है, स्टेप वन में हमें कुछ इस तरह पार्टीशन करना है इस प्रोबेबिलिटी का कि जो पार्टीशन हो, पार्टीशन के ऊपर हो और पार्टीशन के नीचे, दोनों का अगर सम करें और तो उन दोनों का डिफरेंस जो होना चाहिए वो मिनिमम होना चाहिए या तो ज़ीरो होना चाहिए। ठीक है, जितना मिनिमम हो सके उतना होना चाहिए। मान लीजिए मैंने पार्टीशन किया यहाँ से, यहाँ शुरू वन से ही स्टार्ट कीजिएगा, पहले वाले वैल्यू को लेके ही स्टार्ट कीजिएगा। मान लीजिए यहाँ मैंने पार्टीशन कर दिया, तो यहाँ हमें ऊपर क्या मिला 0.4, और नीचे की जो सारी वैल्यू है उनका अगर हम सम करेंगे तो हमें मिलेगा 0.6। इतनी वैल्यूज का हमें 0.6 मिलेगा। तो 0.6 माइनस 0.4, तो दोनों का डिफरेंस क्या होगा 0.2। ठीक है, और देख लीजिएगा, मान लीजिए इन दोनों को एक रखते हैं हम और यहाँ से पार्टीशन करते हैं, ठीक है, और इन तीनों को ऐड करते हैं और इन दोनों को ऐड करते हैं, तो इन दोनों का एडिशन मिलेगा, कितना मिलेगा 0.59 मिलेगा, और इन दोनों इन तीनों का एडिशन मिलेगा 0.41। ठीक है, और 0.41 और 0.59 दोनों का डिफरेंस क्या है 0.18। पहले हमें क्या मिला था जब एक लेकर चले थे तो 0.2, अभी हमें थोड़ा और कम मिला है 0.18। ठीक है, आप चाहे तो तीन में कर सकते हैं, यहाँ से भी पार्टीशन कर सकते हैं, लेकिन वैल्यू क्या है हमें दोनों का डिफरेंस जो है वो ज़्यादा मिलेगा। ठीक है, तो अभी हम लोग यहाँ से पार्टीशन करते हैं, यहाँ से, ठीक है, तो पार्टीशन में हमें क्या करना है, स्टेप वन में जो पार्टीशन होगा उसके ऊपर जो हमारे प्रोबेबिलिटी होंगी उसको कोड दे देना है ज़ीरो ज़ीरो, ये हमने ज़ीरो ज़ीरो दे दिया। और जो नीचे वैल्यू है उनको देना है वन, ये तीनों को हमने दे दिया वन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं स्टेप टू पे। स्टेप टू पे हमें क्या करना है, जो पार्टीशन हुआ है उसके अंदर और पार्टीशन करना है। जैसे यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो है, इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, फिर से पार्ट में यहाँ से आप यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से इन दोनों को हम फिर से पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, ऊपर वाले को ज़ीरो और नीचे वाले को वन। हमने कहाँ से पार्टीशन किया, यहाँ से, ठीक है, और तो कोई पॉसिबिलिटी इसमें है नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इन तीनों की बात करें तो इन तीनों में भी सेम प्रोसेस करना है। मान लीजिए पहले 0.16 को ले ले लीजिए अलग, और यहाँ से मान लीजिए पार्टीशन कर रहे हैं और इन दोनों का एडिशन कर दीजिए। तो पहला हुआ 0.16, इन दोनों का एडिशन आएगा 0.25, और दोनों का डिफरेंस निकालेंगे हम लोग तो कितना मिलेगा, 0.009, ठीक है, डिफरेंस मिलेगा। और अगर मान लीजिए यहाँ से पार्टीशन करते हैं तो इन दोनों का सम होगा 0.31 और 0.1, इसका डिफरेंस निकालेंगे तो 0.21 आएगा। तो ये वैल्यू हमारी और बड़ी हो गई। ठीक है, तो हमें सूटेबल कौन सा है हमारा, इसको अलग पार्ट कीजिए और इन दोनों को अलग। तो यहाँ से हमने इसको अलग पार्ट में कर दिया कुछ इस तरह, यहाँ तो हमारा कंप्लीट हो गया था यहाँ तक। ठीक है, अब क्या करना है, पार्टीशन के ऊपर वाले को ज़ीरो देना है, पार्टीशन के ऊपर ज़ीरो, पार्टीशन के नीचे क्या देना है, वन वन। ठीक है, स्टेप थ्री जो कि हमारा लास्ट स्टेप होगा, यहाँ पे हमारा पार्टीशन बचा हुआ है, इसको और हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं यहाँ से, सिंपल, इसके सिवाय तो और कोई चांस है ही नहीं। ठीक है, तो यहाँ से फिर से जीरो दे देंगे ऊपर वाले को और नीचे वाले को वन दे देंगे। ठीक है, यहाँ पे हमारा स्टेप खत्म हुआ। फिर आते हैं कोड पे। अब कोड कोड पे देखेंगे तो इस प्रोबेबिलिटी को हमें कौन सा कोड मिला है, ज़ीरो ज़ीरो, तो यहाँ लिख लेंगे हम लोग ज़ीरो ज़ीरो। इसको मिला है ज़ीरो वन, यहाँ से यहाँ से मिला है one zero and one one zero, one one zero and last वाले को मिला है वन वन वन। यहाँ से हमें इसका कोड मिल गया। ठीक है, लास्ट लास्ट टेबल हमें क्या करना है, number of bits, number of bits निकालना है कि ये कितने बिट्स से मिलकर बना हुआ है। तो ये यहाँ पे कितना बिट्स है, नंबर ऑफ बिट्स टू, यहाँ टू लिखेंगे, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे कितना है, थ्री, थ्री बिट्स है, तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री, यहाँ पे भी थ्री है, तो यहाँ पे भी थ्री।
ठीक है, इस तरह हमारा टेबल का काम खत्म हुआ। अब क्या निकालना है, कोडिंग इफिशियंसी। तो कोडिंग इफिशियंसी के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है जिसको ईटा से रिप्रेजेंट करते हैं एफिशिएंसी को, ठीक है, एच एक्स अपॉन एल। ठीक है, इधर जो फॉर्मूला हम लोग यूज करेंगे वो सेम हमने Huffman coding में भी यूज किया है, तो उसे भी आप जाकर देख लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, ये हमारा क्या होता है, entropy होता है, और ये होता है एल होता है लेंथ। ठीक है, तो सबसे पहले क्या निकालते हैं, एच एक्स निकाल लेते हैं। तो H X, H X is equal to होता है, हमारे पास फॉर्मूला होता है उसका, summation k is equal to one to M P K log base two one upon P K, या फिर इसको ऐसा भी लिख सकते हैं minus k is equal to one to M P K log two P K. तो हम लोग इसको लेकर चलेंगे इस फॉर्मूले को। ठीक है, तो हमें क्या करना है कि k के प्लेस पे वन टू थ्री फोर पुट करना है। यहाँ पे हमारा m का वैल्यू हो जाएगा फाइव, क्योंकि यहाँ पे फाइव वैल्यूज दी हुई है, तो यहाँ पे लिख लेंगे फाइव। ठीक है, अब वन से लेकर के फाइव तक हमें k के प्लेस पे पुट करना है और जितने भी आएंगे उनका सम करना है, क्योंकि यहाँ समेशन लिखा हुआ है। अगर ये वाला फॉर्मूला आप यूज करते हैं तो आपको सामने माइनस नहीं लगाना पड़ेगा, और यहाँ माइनस लगा हुआ है तो आपको माइनस लिखना पड़ेगा। जैसे कि अभी देखिए माइनस लिखा मैंने। ठीक है, अब वन पुट करेंगे तो P one log two P one हो जाएगा। तो पी वन की वैल्यू हमारे पास क्या है, ये zero point four log two zero point four, फिर प्लस करेंगे zero point one nine log two zero point one nine plus zero point one six log two zero point one six plus zero point one five log two zero point one five and last है zero point one log two zero point one. ठीक है, इसको आप कैल्सी सॉल्व कर लेंगे। कैल्सी में कैसे पुट करेंगे देख लीजिए एक बार। ठीक है, जैसे इसको पुट किए हम लोग तो zero point ये माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, यहाँ भी माइनस आ जाएगा, यहाँ भी माइनस, तो एक और सिंपल स्टेप हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो सीधे माइनस कीजिएगा 0.4, ठीक, लॉग, ये वाला लॉग यूज़ करना है, लॉग टू 0.4, फिर से माइनस कर देना 0.19 लॉग टू 0.19। इस तरह माइनस करते करते हुए आपको क्या करना है, इसको सॉल्व कर लेना है। तो कैल्शियम पुट करके तो इसका आंसर मिलेगा हमें, इसको जब सॉल्व कर लेंगे कम्प्लीटली तो 2.15, और इसका सिंबल होता है, यूनिट होता है बिट्स पर सिंबल। तो ये हमारा क्या निकला, एच एक्स, जो कि क्या है, entropy, ठीक है। entropy यहाँ से हमने निकाल लिया है। अब बारी आती है कोड लेंथ की। Now code length का हमारे पास फॉर्मूला होता है L is equal to summation K I is equal to one to M P X I N I, ठीक है। तो यहाँ पे पी एक्स हमारा क्या है, जो प्रोबेबिलिटी दी हुई है, और एन है हमारे पास नंबर ऑफ बिट्स जो कि हमने टेबल से निकाला था लास्ट कॉलम में, ठीक है। यहाँ से फिर से वैल्यू पुट करते हैं, तो जब वन पुट करेंगे यहाँ पे फाइव, फिर एम इज इक्वल टू फिर से क्या है, फाइव है, ठीक है। वन जब पुट करेंगे आई के प्लेस पे तो हो जाएगा P X one N one, ठीक है। तो पी एक्स वन का, पी एक्स वन की वैल्यू आप क्वेश्चन से देख सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ क्या करना है, जो प्रोबेबिलिटी दी हुई है उसको आपको मल्टीप्लाई करना है उसके नंबर ऑफ बिट से। तो यहाँ पे कुछ इस तरह हो जाएगा। फिर से दूसरी प्रोबेबिलिटी 0.19 जिसका नंबर ऑफ बिट्स हमने निकाला था टू, प्लस करेंगे 0.16 into two plus 0.15 into three plus 0.1 into three. इसको फिर से कैलकुलेटर से आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा, इसका आंसर मिलेगा 2.25 लेटर पर मैसेज, जो कि इसका यूनिट है, ठीक है। ये हमें क्या मिल गया, लेंथ मिल गया। इसके पहले क्या निकाला था, entropy. अब हमें क्या निकालना है, कोड एफिशिएंसी।
कोड इफिशियंसी जिसको ईटा से रिप्रेजेंट करते हैं, इसका फॉर्मूला था एच एक्स अपॉन एल। तो एच एक्स हमने पहले क्या निकाला है? टू पॉइंट वन फाइव और एल निकाला है यहाँ से टू पॉइंट टू फाइव। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो मिलेगा zero point nine five five five. अगर इसको परसेंटेज में लिखना चाहे तो परसेंटेज में मिलेगा ninety five point five five percent. ठीक है, तो ये हमारा क्या निकला, कोड इफिशियंसी निकला। ये हमारा फाइनल आंसर होगा। ठीक है, तो इस तरह हमने Shannon Fano coding से कोड इफिशियंसी निकाल लिया। Thanks for watching.